हाय there, आज की वीडियो के अंदर आपको इजी वर्डिंग के अंदर sole proprietorship के एडवांटेजेस और disadvantages करवाए जाएंगे और आपको एग्जाम्पल्स भी दी जाएंगी। सो कंप्लीट समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो पहला जो इसका एडवांटेज है वो है फ्रीडम इन फॉर्मेशन। सो जब sole proprietorship का business फॉर्म किया जाता है, बनाया जाता है, तो उसके अंदर इतनी ज़्यादा फॉर्मेलिटीज़ नहीं होती और कोई गवर्नमेंट की तरफ से परमिशन लेने की भी ज़रूरत नहीं होती। जनरल केसेस के अंदर गवर्नमेंट की परमिशन की भी ज़रूरत नहीं होती। सपोज अगर कोई अपनी शॉप खोलना चाहता है तो वहाँ पे कोई उसको गवर्नमेंट से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और इसी तरह से इसको इस्टेब्लिश करना भी आसान होता है। अब किसी ने अगर शॉप खोलनी है तो शॉप खोलना कोई इतना मुश्किल काम भी नहीं है दूसरे बिजनेसेस के मुकाबले में। और इंडिविजुअल्स को अलाउड होता है, यानी ओनर्स को अलाउ होता है कि वो डिसाइड करें, डिसीजन लें बगैर किसी दूसरे के इंटरफेयर के। अब अगर एक शॉप ओनर डिसीजन लेना चाहता है तो उसको किसी के भी इंटरफेयर की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो बगैर किसी के इंटरफेयर के डिसीजन ले सकता है। अगर किसी की राय वो लेना चाहता है सो वो ले सकता है। और अगर उसने अपने साथ कोई ऑनर वो एम्प्लॉय रखा हुआ है सो उसकी भी राय वो ले सकता है अगर वो लेना चाहे तो। और इजी होता है अपनी जो ऑनरशिप होती है उसको ट्रांसफ़र करना, यानी कि अब अगर शॉप ओनर अपनी शॉप सेल करना चाहता है किसी को भी तो वो आराम से सेल कर सकता है, उसको किसी की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं होती। इसके मुकाबले में पार्टनरशिप के अंदर ऐसा नहीं होता, पार्टनरशिप के अंदर दूसरे पार्टनर को भी एग्री करना होता है। और जो ओनर होता है वो पूरी की पूरी ऑनरशिप एंजॉय करता है, पूरा का पूरा business ओनर का ही होता है, एक ही ओनर का होता है और पूरा का पूरा प्रॉफिट भी उसी का होता है। अगर उसने अपने साथ किसी को एम्प्लॉय रखा हुआ है सो एम्प्लॉय की सैलरी सिर्फ वो पे करेगा, अदरवाइज जो प्रॉफिट होगा वो पूरा का पूरा ओनर की जेब में जाएगा। और अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटी होती है कि एक्सपेंड किया जाए जो business का साइज है। सो, उसका जो साइज होता है उसको अनलिमिटेड जितना मर्जी चाहे ओनर जो है वो एक्सपेंड कर सकता है, उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती या लिमिटेशन नहीं होती किसी थर्ड पार्टी की, कोई किसी की तरफ से उसके ऊपर कोई लिमिट नहीं लगाई जाती कि वो जो है business को एक्सपेंड ना कर सके। और जो ओनर होता है वो business के सीक्रेट अपने पास रख सकता है, उसको किसी से भी शेयर करने की ज़रूरत नहीं होती। और जब business ओनर के पास रहेंगे तो वो कॉम्पिटिटर के हाथ भी नहीं लगेंगे या किसी किसी दुश्मन के भी हाथ नहीं लगेंगे। और इंडिविजुअल्स जो होते हैं उनका पर्सनल इंटरेस्ट होता है business के अंदर, क्योंकि पूरा का पूरा प्रॉफिट उन्हीं का होता है, पूरा का पूरा business उन्हीं का होता है, सो उनका पर्सनल इंटरेस्ट भी होता है। बाकी बिजनेसेस के अंदर ऐसा नहीं होता क्योंकि वहां पर एक से ज़्यादा ओनर्स होते हैं, लेकिन यहाँ पर एक ओनर होने की वजह से उसका अपना पर्सनल इंटरेस्ट होता है। और एक ओनर होने की वजह से डिसीजंस जो होते हैं वो स्पीडी होते हैं, तेज़ी से डिसीजन लिया जा सकता है। अब जो शॉप ओनर है वो अपनी शॉप के बारे में जो भी डिसीजन लेना चाहता है वो खुद से फ़ौरन ले सकता है।
उसको जब किसी से वो डिस्कस नहीं करेगा और अगर उसको खुद ही डिसीजन लेना है, यानी कि उसने किसी का इनपुट नहीं लेना, किसी की कोई राय नहीं लेनी, तो वो फ़ौरन से कोई भी डिसीजन ले सकता है। और इजी टू डिसॉल्व होता है, यानी कि एंड करना, इस तरह के बिजनेस को क्लोज डाउन करना रिलेटिवली सिंपल है और स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है। शॉप ओनर अगर ये चाहता है कि वो अपने बिजनेस को बंद कर दे, ख़त्म कर दे, सो वो आराम से उसको कभी भी बंद कर सकता है। और इसके जो disadvantages हैं वो पहला ये है कि और जो मेन है कि लिमिटेड अमाउंट ऑफ कैपिटल, जो इसके अंदर सरमाया होता है वो बहुत ही लिमिटेड होता है, क्योंकि एक ही ओनर होता है, उसने खुद जहाँ जहाँ से भी वो कलेक्ट कर सकता है कैपिटल, जहाँ से भी, सो वहाँ तक ही लिमिटेड रहता है अमाउंट कैपिटल का। सो कैपिटल इसके अंदर बहुत कम होता है बाकी बिजनेसेस के मुकाबले में। और कंटिन्यूटी प्रॉब्लम होती है, इस तरह के बिजनेस ज़्यादा कंटिन्यू नहीं करते। जो शॉप्स होती हैं अक्सर आप देखते होंगे कि एक शॉप खुली और कुछ वक्त बाद ही बंद हो गई। सो कई सारी शॉप्स का यही होता है कि वो बहुत जल्दी बंद हो जाती हैं, क्योंकि वो सोल उसका एक ही ओनर होता है। एक से ज़्यादा ओनर हो तो आप देखेंगे कि वो शॉप्स ज़्यादा चलती हैं, लेकिन जिनका एक ओनर होता है तो अक्सर ऐसी शॉप्स जो है वो जल्दी बंद हो जाती हैं। और लाइफ जो होती है sole proprietorship की वो लिमिटेड होती है और डिपेंड करती है ओनर के ऊपर, क्योंकि बिजनेस और ओनर एक ही होते हैं। यहाँ पर sole proprietorship में बिजनेस और ओनर जो है वो एक ही है, ऐसा नहीं होता कि बिजनेस अलग है और ओनर अलग है। सो बिजनेस और ओनर से एक ही होने की वजह से जो लाइफ है बिजनेस की वो ओनर के ऊपर ही डिपेंड करती है। ओनर जब दिल करे बिजनेस को ख़त्म कर दे, ओनर का इंतकाल हो जाए तब भी बिजनेस ख़त्म हो जाता है। सो टोटली जो है वो ओनर के ऊपर डिपेंड करती है इसकी लाइफ बिजनेस की। और ओनर जो होता है उसकी अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है, यानी कि अगर जितना उसने बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट किया है उससे ज़्यादा अगर बिजनेस के ऊपर कर्जा चढ़ जाता है तो ओनर को अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी भी सेल करना पड़ सकती है। इसको हम कहते हैं अनलिमिटेड लाइबिलिटी। तो ये थी आज की वीडियो। आपको अगर इस बारे में कोई क्वेश्चन है नीचे कमेंट कीजिए और इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए। Thanks for watching this video.